रेशो एंड प्रोपोर्शन के प्रैक्टिस सेट से, जिसके अंदर बहुत सारे लूप होल्स आपके कवर किए हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको सिखाई हैं, वहाँ से एक ग्लिम्प्स है। चलिए देखते हैं। आपको क्वेश्चन नंबर 149 दिख रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, और इसके अंदर एक खास बात यह है कि इसमें कंसेप्ट लगेगा इंटरचेंज Of Coins का कंसेप्ट। तो चलिए समझते हैं इंटरचेंज Of Coins का कंसेप्ट। फुल लेक्चर संडे को आ जाएगा, अगर कोई बंदा बाद में देख रहा है इस वीडियो को तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए देखते हैं इसमें क्या है इंटरचेंज Of Coins में। आप देखिए क्वेश्चन आपने देख लिया है, क्वेश्चन में बोला कि there are coins of denomination 1, 2 and 5, और टोटल कॉइन्स हैं जो वो हैं 250। तो फटाफट से हम लिखते हैं पहले 149 नंबर सवाल है हमारा, 149। तो एक रुपये, दो रुपये और पांच रुपए के सिक्के हैं। एक रुपया, दो रुपया, पांच रुपया। ईच की वैल्यू यही है, ईच वैल्यू, ठीक है जी। हर की वैल्यू रुपए में ऑलरेडी दी हुई है, यहाँ कुछ कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है हमें। आगे क्या है, नंबर ऑफ कॉइन्स की जो बात है वहां इंपॉर्टेंट गेम है। देखिए टोटल अमाउंट 967 दे रखा है, वो याद रखिए, आप हम बाद में यूज करेंगे। वो बोल रहे कि when number of 1 rupee and 2 rupee coins are interchanged, ठीक है, अगर एक रुपए और दो रुपए के सिक्के आपस में बदल जाएं नंबर उनके, ठीक है, वो अभी कंसेप्ट में आएंगे हम, तो वहां पे 50 रुपए का डिफरेंस हो रहा है, ठीक है, total value is decreased by 50। तो कहने का मतलब है अगर मेरा अब इस सवाल में यहां पे और यहां पे मेरे को सिक्के लिखने हैं, कॉइन्स लिखने हैं, तो लिखूं क्या मैं, ये मेरे लिए बड़ी दुविधा वाली बात है। नंबर ऑफ कॉइन्स की जो वैल्यू है मैं क्या लिखूं यहां पे, ये बड़ा दिक्कत है। इसको तो मैं एक सेपरेट वैल्यू y मान सकता हूं, लेकिन यहां पे मैं क्या लिखा हूं इनको कि y तो लिख नहीं सकता, अलग है y। यहाँ पे x की फॉर्म में अगर मैं लिखता हूं तो दोनों में आपस में रिलेशन कैसा आएगा, वो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे समझना। तो आपको क्या समझना है, आप देखिए यहाँ मैं समझाता हूँ आपको कि कोई भी दो नंबर है, मान लीजिए कि एक रुपए के कॉइन्स हो गए ये और ये दो रुपए के कॉइन्स हो गए। अगर यहाँ पे ये एक रुपए के कॉइन्स जो हैं ये मान लो कि 20 हैं नंबर, ये कॉन्सेप्ट बता रहा हूं आपको, ये मान लो 20 हैं और ये मान लो 70 हैं, तो आप बताओ मेरे को टोटल वैल्यू इनकी क्या बन जाएगी, 20 रुपए और 140 रुपए, यानी कि 160 रुपए। और ऐसे ही अगर मैं अब वो कह रहे इंटरचेंज कर दिया मैंने नंबर ऑफ कॉइन्स को, तो इंटरचेंज किया तो यहाँ पे अब ये 70 हो गए और ये 20 हो गए, तो वैल्यू क्या बनी, दो दूनी चार चालीस और सत्तर, एक सौ दस रुपये।
अब इस वैल्यू का डिफरेंस देखो क्या है, 50। यही वो हमें बोलने की कोशिश कर रहा है कि हमारे क्वेश्चन में बोल रहा है कि उनकी जो टोटल वैल्यू में डिफरेंस है वो 50 है। ठीक है, एक अच्छा क्वेश्चन है ये, बस थोड़ा सा एक कंसेप्ट है छोटा सा, वो पकड़ लिया तो बात खत्म। तो यहाँ पे ये ध्यान देने वाली बात क्या है, समझने वाली बात क्या है कि इनकी टोटल वैल्यू में जो डिफरेंस है वो 50 आ रहा है, लेकिन एक और बात समझने वाली ये है कि इनके खुद के बीच में भी 50 ही आएगा डिफरेंस। क्या ये बात को आप पकड़ पाए हो? तो यही एक इंपॉर्टेंट थिंग थी कि इनके बीच का जो खुद का बीच का डिफरेंस है वो भी 50 रहेगा अगर टोटल वैल्यू के बीच में डिफरेंस 50 है तो। बस फिर हमारा सवाल हो गया। अब इसमें क्या है कि दो रुपए के सिक्के इधर चले गए, वो उधर चले गए, है ना। तो इसको मैं x लूंगा, तो यहाँ पे उसने बोला कि टोटल वैल्यू में डिक्रीज हुआ है। अगर डिक्रीज हुआ है तो इसका मतलब है कि दो रुपए के सिक्के ज्यादा थे। आप इसको x नहीं मान सकते, आप ये नहीं कह सकते ये x है और ये x minus fifty, ऐसा नहीं बोल सकते हो। ध्यान रखना इस बात का, क्योंकि आपकी टोटल वैल्यू जो है, टोटल वैल्यू जो है उसमें डिक्रीज हुआ है। अगर डिक्रीज हुआ है तो यहाँ पे जो दो रुपए के सिक्के हैं वो ज्यादा होंगे। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली हुआ क्या इंटरचेंज से कि दो रुपए के सिक्के इसके पास चले गए हैं। ये हम रियल वाली वैल्यूज लिख रहे हैं, तो इसका मतलब है कि जो रियल वाली टोटल वैल्यू थी वो बड़ी थी और बाद वाली टोटल वैल्यू पचास कम हो गई, तो यानी कि दो रुपए के सिक्के ज्यादा हैं और एक रुपए के कम हैं। ये भी एक लूप होल था जो हम अक्सर पकड़ते नहीं हैं। अब इसको रिमूव कर देते हैं और समझते हैं आगे कि सवाल को अब कैसे सॉल्व करना है। आप देखिए कि यहाँ पे टोटल वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, ये हो जाएगी x minus fifty, इसको मल्टीप्लाई करेंगे ये हो जाएगी टू एक्स, इसको मल्टीप्लाई करेंगे फाइव वाई। ओके, अब हमें जो है टोटल वैल्यू दी कितनी हुई है इन्होंने, नाइन सिक्सटी सेवन दी हुई है टोटल अमाउंट। तो इनको सबको जोड़ के इक्वल टू 967 कर दो। ये जो टोटल वैल्यू है ये 967 अपने को पता है। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये बनेगा थ्री एक्स, फिफ्टी उधर जाएगा और प्लस में five y is equal to में पचास इसके अंदर जोड़ें अगर तो छः पाँच ग्यारह, ठीक है, एक हज़ार सत्रह हो गया ये। ओके, अब दूसरी इक्वेशन कहाँ से आएगी, नंबर Of Coins आएगी। नंबर Of Coins आपको 250 दे रखे हैं, तो इसको, इसको इक्वल टू में 250, तीनों कॉइन्स जो है नंबर Of Coins इनको ऐड करेंगे। ऐड करेंगे तो ये कितना बनेगा, two x plus y is equal to में फिफ्टी उधर जाएगा तो ये थ्री हंड्रेड। अब देखिए कि आपको y ही निकालना है, उसने बोला कि पाँच रुपए के सिक्के निकालिए कितने हैं, तो इसको इंटू दो कर दो, इसको इंटू तीन कर दो, तो ये कितना बन गया six x plus ten y is equal to में टू जीरो थ्री फोर, और ये कितना बन गया six x plus three y is equal to में नाइन हंड्रेड। लीजिए एलिमिनेशन मेथड से हम ये एक्स कट गया, seven y is equal to में नौ दस ग्यारह ग्यारह सौ चौंतीस हो गया, और यहाँ से आप y easily निकाल सकते हैं, निकाल लेते हैं one one three four divide by में सेवन है ना, सेवन वन जा नौ दस ग्यारह, तो सात फोर्टी थ्री हो गया ना ये, सात छः के बयालीस और सात दूनी चौदह। लीजिए आपका y जो आ गया, y की वैल्यू जो आ गई वो 162 आ गई। इसका मतलब है कि जो पाँच रुपए के सिक्के आपके पास हैं वो 162 हैं, ठीक है जी। अब ऐसे ही अगर वो आपसे एक रुपये और दो रुपए के सिक्के भी पूछ ले तो कुछ नहीं है, बस y की वैल्यू 162 है, किसी में भी पुट करो, यहाँ 162 पुट करो और यहाँ से आप x निकाल सकते हो, ठीक है, किसी भी इक्वेशन में, या इसमें या इसमें, ओके। तब यहाँ पे ये दो और तीन का कोई मतलब नहीं रहेगा, सिर्फ ये इक्वेशंस की मैं बात कर रहा हूँ। इसके अंदर पुट करो यहाँ, या फिर इसके अंदर पुट करो, तो जिसके अंदर भी पुट करोगे सेम ही आंसर आने वाला है। x की वैल्यू यहाँ पुट कर देना, यहाँ पुट कर देना, तो एक रुपए के सिक्के भी आ जाएंगे और दो रुपए के सिक्के भी आ जाएंगे। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको समझ आया होगा, उसको उतार लो, ठीक है भाई। तो ये जो है ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे कंप्लीट सेशन में आप लोग देख सकते हैं। पार्ट वन जो है जिसके अंदर बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने बताए हैं और बहुत सारे क्वेश्चन सोल्व कराए हैं, वो ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। लेकिन उसी के सीक्वेंस में पार्ट टू आ रहा है जिसको मैं प्रैक्टिस सेशन के नाम से लेके आ रहा हूँ। संडे को आप लोगों के पास आ जाएगा और उसको देखिएगा ज़रूर, क्योंकि उसमें बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। और ऑलरेडी हमने ये जो पेड कोर्स के नाम पे जो लोगों ने नौटंकी चला रखी है उसको ख़त्म करने के लिए हमने दो सौ घंटे के आसपास का ये जो कोर्स है चला रखा है और आप देखिए कि लगभग लगभग वो कोर्स हमारा ख़त्म होने वाला है। ठीक है भाई, चलिए हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye, see you and keep sharing and supporting, और सब्सक्राइब करना मत भूलना।